Hello guys, this is Shahraj Khatik. So guys, मैंने जो लास्ट वीडियो अपलोड किया था Indian air force group C का offline फॉर्म कैसे पोस्ट करें या कैसे फिल करें, सो उसमें मुझे बहुत से बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि क्या गर्ल्स भी अप्लाई कर सकते हैं, इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होता है, या फिर एग्ज़ाम कितने मार्क्स के आती है। सो ऐसे बहुत से Questions आ रहे थे मुझे कमेंट्स में। सो मुझे लगा इसका एक वीडियो बना देना चाहिए। सारे भी जो बच्चों के डाउट्स हो वो इस वीडियो इस वीडियो के माध्यम से मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो चलते हैं हमारे सवालों की ओर। तो हमारा पहला सवाल है, क्या Indian air force group C civilian post के लिए यूनिफॉर्म होता है? सो गाइस, इसका आंसर है नहीं, यूनिफॉर्म नहीं होता है। civilian के लिए कोई यूनिफॉर्म नहीं होता है, इनके इंटरनल काम होते हैं। जो भी ऑफिसर के अंडर जो भी वर्क होते हैं वो civilian के हाथ में होता है। मतलब जो भी ऑफिसर्स के वर्क होते हैं वो civilian करते हैं उनके अंडर काम करके। सो हमारा दूसरा सवाल है, क्या लड़कियां भी Indian air force group C के लिए आवेदन कर सकती है? या लड़कियां भी इसके लिए आवेदन कर सकती है, पर कुछ साल पहले लड़कियां इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकती थी, पर अभी फ़िलहाल दो से तीन साल में कुछ एयरफोर्स ने चेंजेस किए हैं, उसमें लड़कियां भी ग्रुप सी के लिए आवेदन कर सकती है। ओके, हमारा तीसरा सवाल है, Indian air force group C में परमानेंट हो जाने पर हर तीन या चार साल में पोस्टिंग होती है या नहीं? इसका आंसर है नो, इसमें कोई पोस्टिंग नहीं होती है। आपने जहाँ या कोई भी यूनिट में अप्लाई किया हो और आप वहाँ परमानेंट हो जाते हो तो आपकी कहीं पर भी पोस्टिंग नहीं होंगी, आपको वहीं रुक कर काम करना होगा। आपको अगर रिप्लेसमेंट करना हो तो आप कर सकते हैं। अगर आप गुजरात में रहते हो और आपको महाराष्ट्र में जाना है, वहाँ पोस्टिंग करनी है, तो अगर वहाँ का civilian यहाँ आना चाहता है और यहाँ का civilian वहाँ जाना चाहता है, तो अगर दोनों राज़ी है, दोनों एक्सचेंज करना चाहते हैं या उनकी प्लेसेस रिप्लेस करना चाहते हैं तो वो दोनों कर सकते हैं। अदरवाइज़ civilian के लिए कोई पोस्टिंग नहीं होती है। ओके, सो हमारा चौथा सवाल है, Indian air force group C civilian के लिए कितनी सैलरी होती है? सो हम आते हैं जो लोवेस्ट पोस्ट वाले हैं, MTS में स्टाफ या फिर कुक सफाई वाला, उनको सैलरी कितनी होती है? इनका स्टार्टिंग बेसिक सैलरी होता है अठारह हज़ार, प्लस इनको अलग अलग अलाउंसेस मिलते हैं like PF, dearness allowance, canteen card भी मिल जाता है इनके लिए। सो इनका कट ऑफ होकर इनका सैलरी पड़ता है बाईस से तेईस हज़ार रुपये पर मंथ। ओके, और जो इनके ऊपर के होते हैं एलडीसी, सुपरिटेंडेंट स्टोर वाले, स्टोर कीपर वाले, इनका बेसिक सैलरी होता है नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड, यानी उन्नीस हज़ार से लेकर बीस हज़ार के अंडर इनका बेसिक सैलरी होता है, और प्लस इनके अलाउंसेस अलग से होते हैं। तो इनको कट ऑफ होकर जाता है इनका सैलरी पच्चीस से छब्बीस हज़ार तक। ओके, क्या Indian air force group C में civilian के लिए नेगेटिव मार्किंग होती है? आंसर है गाइज नो। पर गाइज आप याद रखिए, आप कौन से यूनिट पर अप्लाई करते हो ये उस पर डिपेंड है, क्योंकि कोई कोई यूनिट में नेगेटिव मार्किंग होती है, क्योंकि हर यूनिट का रूल्स अलग होता है, वहाँ के एग्ज़ाम सेक्शन का पैटर्न भी अलग होता है। ज़्यादातर एग्ज़ाम civilian की नेगेटिव मार्किंग नहीं ही होती है, सब पॉजिटिव मार्किंग होता है। ओके, सो हमारा छठा पॉइंट है Indian air force group c का सिलेबस क्या है और एग्ज़ाम कितने मार्क्स की होती है। सो गाइज इसका भी जवाब देना मुश्किल है, क्योंकि हर यूनिट का एग्ज़ाम डिफरेंट डिफरेंट टाइप में होता है। अभी हाल ही में जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें प्रयागराज में जिसका भी एग्ज़ाम हुआ था वहाँ के MTS का एग्ज़ाम सिर्फ तीस मार्क का था गाइज। और जो नासिक देवलाली में हुआ या बहुत से जगह हुआ वहाँ पर हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम था और बहुत से जगह डेढ़ सौ मार्क का भी एग्ज़ाम हुआ था गाइज। सो ये फिक्स नहीं, क्योंकि हर यूनिट्स का अलग अलग रूल्स होता है। ओके, हर यूनिट्स के एग्ज़ाम अलग अलग होते हैं, कहीं सौ मार्क की होती है, कहीं तीस मार्क की होती है, तो कहीं पर डेढ़ सौ मार्क की होती है। ओके, आप सिर्फ अपने स्टडी पे फोकस कीजिए, एग्ज़ाम कितने भी मार्क के आ जाए। ओके, सो हमारा आखिरी पॉइंट है guys, Indian air force group C का सिलेक्शन प्रोसीजर कैसा होता है। तो सबसे पहले गाइज आपका रिटन एग्ज़ाम होता है, फिर उसका रिज़ल्ट डिक्लेयर होता है और रिज़ल्ट आपको आपके व्हाट्सएप नंबर पर या आपके ईमेल पर सेंड किया जाता है या फिर पोस्ट से भेजा जाता है। उसके बाद जो जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं उनका स्किल टेस्ट में सिलेक्शन हो जाता है। तो स्किल टेस्ट में आपको आपके आपने जो भी ट्रेड के लिए अप्लाई किया था, लाइक MTS हो गया, मेस स्टाफ हो गया, सफाई वाला कुक हुआ, उसमें जो जो ट्रेड में आपने अप्लाई किया था उस ट्रेड वाइज आपकी टेस्ट होती है। फिर आता है आपका फिजिकल टेस्ट। फिजिकल टेस्ट में आपका कोई कोई यूनिट्स में बॉडी चेकअप किया जाता है या फिर कोई कोई यूनिट्स में पुलअप्स, पुशअप्स या फिर रनिंग भी ली जाती है कोई कोई यूनिट्स में। हर यूनिट्स का सिलेक्शन प्रोसीजर गाइज अलग अलग होता है। सो आप भी प्रिपेयर रहिए, या फिर आपका फिजिकल टेस्ट में डायरेक्ट मेडिकल भी हो सकता है। ओके, सो आप बाद में ये सब प्रोसेस होने के बाद दो से तीन महीने के बाद आपका ज्वाइनिंग लेटर पोस्ट के ज़रिए आपके घर भेजा जाता है। उसके दो महीने बाद आपको आपकी ड्यूटी पर बुलाया जाता है। इस हिसाब से आपका सिलेक्शन होता है गाइस। और इसमें मैंने बहुत से डाउट्स क्लियर करने की कोशिश की, मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा आपके कोई और डाउट्स हो। अगर और भी डाउट्स हो तो आप मुझे पर्सनली मेरे टेलीग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। सो मैं अपने टेलीग्राम की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और गाइज आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिन्हें भी Indian air force group c में डाउट्स हो। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज। जय हिंद।